नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Filmy Talk के एक नए एपिसोड में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि कार्तिक आर्यन के आने वाली फिल्म Bhool Bhulaiyaa 3 के मेकर्स ने एक नए पोस्टर शेयर किया है जो कि दिखने में काफी सिंपल है और उस पर लिखा है कि दरवाजे का गेट खुलेगा दिवाली पे। बताते चलें कि Bhool Bhulaiyaa 3 के मेकर्स इसके टीजर को 27 सितंबर को रिलीज करने वाले हैं। जानकारी के लिए बता दें कि डायरेक्टर अनीस बाजमी ने इस फिल्म का डायरेक्ट किया है और यह एक हॉरर कॉमेडी फिल्म होने वाली है जिसमें हमें कार्तिक आर्यन, तृप्ति डिमरी, माधुरी दीक्षित और विद्या बालन लीड रोल में देखने को मिलेंगे। और कार्तिक आर्यन की यह फिल्म हमें दिवाली 2024 में सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी।
मैं आत्माओं से सिर्फ बात नहीं करता, आत्माएं मेरे अंदर आ भी जाती हैं।
वहीं दोस्तों अगली खबर यह है कि war 2 की शूटिंग से एक नया वीडियो सामने आया है जिसमें हम ऋतिक रोशन और कियारा आडवाणी को रोमांटिक अंदाज में देख सकते हैं। कहा जा रहा है कि इटली में war 2 का एक रोमांटिक गाना शूट हो रहा है जिसमें ऋतिक रोशन और कियारा आडवाणी के ऊपर शूट किया जा रहा है। वार फिल्म में ऋतिक रोशन के साथ वाणी कपूर थी, लेकिन war 2 में ऋतिक रोशन के साथ कियारा आडवाणी होंगी। तो देखना होगा कि war 2 में कियारा आडवाणी का कैरेक्टर कैसा होता है। बता दें कि war 2 की शूटिंग साल के एंड तक खत्म होगी और यह फिल्म अगस्त 2025 में रिलीज होगी। दोस्तों अगली बड़ी अपडेट यह है कि रामचरण की आने वाली फिल्म game changer से मेकर्स ने एक और पोस्टर शेयर करके बताया कि game changer का दूसरा गाना जिसका टाइटल दम तो दिखा जा के प्रोमो को 28 सितंबर को रिलीज किया जाएगा। बता दें कि रामचरण की यह फिल्म एक एक्शन एंटरटेनर फिल्म होने वाली है जिसे डायरेक्टर शंकर ने डायरेक्ट किया है। वहीं इस फिल्म में हमें रामचरण के साथ Kiara Advani, RJ Surya lead role में देखने को मिलेंगे। और रामचरण की यह पैन इंडिया फिल्म हमें 20 दिसंबर 2024 को सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर यह कि सलमान खान की आने वाली फिल्म sikandar से मेकर्स ने सलमान खान की एक फोटो को शेयर किया है जिसमें भाईजान sikandar फिल्म के लिए अपनी बॉडी के ऊपर काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। बता दें कि सलमान खान की यह फिल्म एक बड़ी एक्शन एंटरटेनर फिल्म होने वाली है जिसे डायरेक्टर AR Murugadoss direct कर रहे हैं। वहीं इस फिल्म में हमें सलमान खान के साथ रश्मिका मंदाना, काजल अग्रवाल और शरमन जोशी लीड रोल में देखने को मिलेंगे। सलमान खान की यह फिल्म हमें ईद 2025 में सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों अगली खबर यह कि राघव लॉरेंस की आने वाली फिल्म बेंज में प्रियंका मोहन को फीमेल लीड में कास्ट कर लिया गया है। बता दें कि राघव लॉरेंस की यह फिल्म एक गैंगस्टर एक्शन एंटरटेनमेंट फिल्म होने वाली है जिसकी कहानी डायरेक्टर लोकेश कनगराज ने लिखा है। वहीं फिल्म को लोकेश कनगराज के LCU Cinemart में बनाया जाएगा जिसे डायरेक्टर भाग्यराज कनन डायरेक्ट करने वाले हैं। वहीं दोस्तों अगली खबर यह कि जूनियर NTR की आने वाली फिल्म देवरा पार्ट 1 कल थिएटर में रिलीज होगी और इसके 50 दिन बाद OTT पर देखने को मिलेगी। जी हां दोस्तों, देवरा के मेकर्स ने OTT makers एक डील साइन की है जहां पर इस फिल्म को मेकर्स इस फिल्म के रिलीज के 50 दिन होने के बाद ही इस फिल्म को OTT पर रिलीज कर सकेंगे। इसका मतलब जूनियर NTR की यह फिल्म 8 हफ्ते बाद ही OTT पर देखने को मिलेगी। बता दें कि देवरा एक एक्शन एडवेंचर फिल्म होने वाली है जो 27 सितंबर को सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी।
वहीं दोस्तों अगली खबर यह है कि कमल हसन की आने वाली फिल्म Thug Life की शूटिंग पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। जानकारी के लिए बता दें कि कमल हसन की यह फिल्म एक एक्शन एडवेंचर फिल्म होने वाली है, जिसे डायरेक्टर मणिरत्नम ने डायरेक्ट किया है। वहीं कहा जा रहा है कि Thug Life के OTT rights को नेटफ्लिक्स ने खरीद लिया है। वहीं बता दें कि इस फिल्म में हमें कमल हसन के साथ त्रिशा, STR, Ashok Selvan, Ali Fazal, Pankaj Tripathi जैसे कलाकार देखने को मिलेंगे। अभी तक मेकर्स ने Thug Life की रिलीज डेट को अनाउंस नहीं किया है, पर कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कमल हसन की यह फिल्म हमें समर 2025 तक सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी। तो देखना होगा कि कमल हसन की फिल्म Thug Life की रिलीज डेट को लेकर मेकर्स कब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट करते हैं। दोस्तों अगली खबर यह है कि आमिर खान और डायरेक्टर राजकुमार संतोषी की अगली फिल्म का टाइटल 4 दिन की चांदनी होने वाला है। इस फिल्म को राजकुमार संतोषी डायरेक्ट करेंगे और आमिर खान लीड रोल में नजर आएंगे। करीब एक साल पहले खबर आई थी कि आमिर खान ने डायरेक्टर राजकुमार संतोषी से 2 फिल्में साइन की है। एक फिल्म का नाम है लाहौर 1947, जिसमें सनी देओल हैं, और दूसरी फिल्म में खुद आमिर खान होंगे। जहां एक तरफ आमिर खान ने अपनी अपकमिंग फिल्म सितारे जमीन पर की शूटिंग कंप्लीट कर ली, वहीं दूसरी तरफ राजकुमार संतोषी ने भी लाहौर 1947 की शूटिंग कंप्लीट कर ली है। तो अब कहा जा रहा है कि राजकुमार संतोषी और आमिर खान की इस नई फिल्म की अनाउंसमेंट आने वाले कुछ दिनों में की जाएगी और सब कुछ सही रहा तो इस फिल्म की शूटिंग 2025 में शुरू होगी और यह फिल्म 2025 एंड या फिर 2026 में रिलीज हो सकती है। वहीं दोस्तों अगली खबर यह है कि अनन्या पांडे की आने वाली फिल्म CTRL का ट्रेलर आज रिलीज कर दिया गया है। बता दें कि अनन्या पांडे की यह फिल्म एक सोशल ड्रामा थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिसे डायरेक्टर विक्रमादित्य मोटवानी ने डायरेक्ट किया है। वहीं अनन्या पांडे की यह फिल्म हमें 4 अक्टूबर को देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों अगली खबर ये कि पवन कल्याण की आने वाली पैन इंडिया फिल्म हरि हरा वीरा मल्लू की रिलीज डेट कंफर्म हो चुकी है। जी हां दोस्तों, मेकर्स ने इस फिल्म का एक पोस्टर शेयर करते हुए बताया कि पवन कल्याण की यह फिल्म 28 मार्च 2025 को सिनेमाघरों में देखने को मिलेगी। बता दें कि हरि हरा वीरा मल्लू एक हिस्टोरिकल एडवेंचर फिल्म होने वाली है। बता दें कि इस फिल्म में पवन कल्याण के साथ बॉबी देओल और निधि अग्रवाल लीड रोल में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Filmy Mart के साथ।